मुंबई की जनता का एक बार फिर से अभिननदन है आपकी अदालत का ये लेक्ष्ट एपिसोर हमारी महमाने राजठाकरे आपकी अदालत में अगला इसा आपकी अदालत में महराष्ट्र नवनिर्मान सेना के प्रमुक राजठाकरे पर आरोप है कि ये सुविधा की राजनीती करते हैं राजठाकरे जी चुनाव का मौका है आप भी लोग सभा के मैदान में हैं और सब लोग कह रहे हैं कि चुकि आजकल नरेंदर मोदी के हवा है आपने पहचान ली है तो उनकी पूँच पकड़ के आप भी अपना इलेक्शन जीतने की कोशिश करें मुझे किसी की पूँच पकड़ने की जरूरत नहीं है मुझे लगता है कि 2011 में जब मैं गुजरात के दोरे पे गया था वहाँ पे 10-12 दिन का मेरा दोरा था और उस वक्त मैं जब मुंबई आ रहा था तब मेरी जो प्रेस कांफरंस होई थी उस वक्त मुझे जब पत्रकारों ने मुझे सवाल पूछे थे उसका मैंने जवाब दिया था उस वक्त मैंने 2011 में यानि के पॉलिटिकल सिनारियों पे नरेंद्र मोधी as a prime minister कहीं भी नहीं थे उनका नाम भी नहीं था कुछ नहीं था भाजब को तो मालूम भी नहीं था तब वो आडवानी जी के और सुश्मा सुराज जी की बात चल रही थी तब मैंने गुजरात में मैंने ये कहा था कि नरेंदर मोधी जैसी एक व्यक्ति इस देश की प्रधानमंत्य होनी चाहिए जब किसी ने इस देश में किसी ने कहा नहीं था तब राश्ठाकर ने कहा था तब किसी को आपती नहीं आई तब किसी ने पूछा नहीं तुकि क्यों नाम ले रहा है ये तुम्हें जानता हूँ कि आप राजनीती के ऐसे चतुर खिराड़ी हैं कि डेड़ साल पहले आप समझ सकते हैं तो अची बात है लेकिन मुश्किल तो शिवसेना की है गड़बंदन उनका है और मोधी के पोस्टर आप लगा रहे हैं नहीं देखिए हमारे एक जो कैंडिएट है उनने वो गलती की थी जो उनको समझाया और उसके बाद वो पोस्टर निकालने को मैंने कहा था और कहीं भी अगर आपको दिखाई दे किसी भी मेरे मेरे दस कैंडिएट खड़े हैं उसमें से एक नहीं ये गलती की थी लेकिन बाकी मैंने किसी भी कैंडिट की यहाँ पर मोदी जी का फोटो आपको दिखा ही नहीं देगा चलिए फोटो आप अप अटा देंगे लेकिन इसका क्या करेंगे आप हर पब्लिक मीटिंग में कहते हैं कि अगर नरेंद्र मोदी को ज़रूरत पढ़ेगी तो मंद से उनके सपोर्ट करेंगे और इसमें गल्ती क्या है राज चाते जी एलाइन्स शिपसे नाग और बीजेपी का है होगा ना आप कहां से बीच में आगे मुझे कोई बीच में जाने की ज़रूरत नहीं है अगर मुझे एक आदमी का काम करने का तरीका अगर पसंद है अगर उन्होंने जो भी काम किया है मैं उसका प्रशन सकूँ अगर वो कल प्रदान मंतरी बनना चाहते है और अगर बनेंगे और मेरे जो उमिदवार है वो सांसत बनके अगर जीत के आते है उसके बाद अगर मैं उनको सपोर्ट करूँ तो उसमें गलती क्या है गलती की जनता को इंप्रेक्शन या रहा है जैसे आपका एलाइंस है नरिंदर मोदी के साथ में वीजेपी और मंसा का एलाइंस है ने ने बात ऐसी है ना कि ये सारी चीज़े ये परसेप्शन की बात है मैंने जो कहा है वो मैंने मन से कहा है और जो मेरी इच्छा है वो मैं मुझे प्रकट करने के लिए मुझे कोई रोक नहीं सकता और जिसके लिए मैंने मेरी भाशन में भी मैंने कहा है कि नरिंदर मोदी जी का नाम लेके या उनका चेहरा लेके मुझे वोट मागनी की जरूरत नहीं है लेकिन अगर इस आज अगर स्थिती ऐसी है देश की अगर वो ठीक से अगर ना संभाले वहां पे अगर एक अच्छा नेता वहां पे ना बैठे पर जो देश की पर सिती वो बिगड सकती हो और ऐसी स्थिती में कल अगर पकड लिजीक अगर मैं यह डिकलेर ही नहीं करता तो आप जैसे ही लोग मेरे को बोलते है अच्छा तो अंदर से कॉंग्रेस को सपोर्ट कर रहे हैं यहने मैंने डिकलेर नहीं किया तो आप बोलेंगे कॉंग्रेस को सपोर्ट कर रहे हैं मैंने मोधी जी को सपोर् राजना सिंग भारती जनता पार्टी के अध्यक्ष उन्होंने कहा, सुना है सारी राजनेतिक पार्टियां नरेंद्र भाई, मोदी, नरेंद्र मोदी को समर्थन देंगी, अरे भाई, काहे भी ना मांगे समर्थन देने के लिए आप परेशान है, यदि किसी को समर्थन देना या तो भारती जनता पार्टी का एलाई बन जाए बीजेपी के ताद गडबंदन कर ले पार्टी में खुद को विलीन कर ले वही दावाय कर सकता है काहे को अनावेश्टेक जनता की आख में धूल जोगते हो राजनीती सिरफ सच पोलके करनी चाहिए बिलकुल मेरा सपोर्ट नरेंद्र मोदी को है राजना सिंग को नहीं है और इसके उपर किसी को आपती है तो नरेंद्र मोदी जी बात करे राजना सिंग ना बात करे आपकी अदालत में नरेंद्र मोदी जब आये थे मैंनों उनसे पूछा था यह सवाल तो उन्होंने का भी जो भी मुझे जहां भ अब उसका मैं क्या कर सकता हूं मैं उसका क्या कर सकता हूं आप उनका गडबंदन तोड़वा देंगे मुझे कोई ज़रूरत नहीं है आप देखिए उनकी अगर दो पार्टियों को अगर देखा जाए तो आज कोल्ट में उनके डिवर्स पेपर है तैयार लेकिन अभी जैसे आप बोलते हैं तो देखते हैं भराजी प्रताब रूडी उन्हें मनाने जा रहे हैं अभी उनको कौन मनाने जाए तो मैं क्या कैसे रोक सकता हूं यह मनाने और रूटनी की बज़े आप हो गए ना मैं क्या कर सकता हूं बताईए आप डाइवोर्स करा कि मानेंगे मुझे किसी का घर तोड़ना या किसी की घर में जाके कुछ डिवोर्स करवाना वगरा इसके मुझे कोई आदत नहीं ना जरूरत है ना मुझे जरूरत लगेगी एक और घर है जहां आपकी बहुत बात होती है उद्धर ठाकरे ने कहा कि शरत पवार के साथ आपका परदे के पीछे एलाइंस है उसके लिए परदा भी तो बड़ा होना चाहिए देखिए इनके सांसत दिल्ली में कहां रहते हैं, कहां जाते हैं, कि पवार साब के दर्बाजे के बाहर कौन खड़े रहते हैं, एक बार आप दिल्ली के हैं, आपको भी मालूम होगा कौन कौन हो आप पे जाता है, मेरे तो सांसत है नहीं, उनके घर के बाहर कौन रहते हैं, आपको ही मालूम होगा। यह सवाल इसलिए पैदा होता है कि शरत पवार आजकर आपकी बहुत तारीफ करते हैं। अभी मैंने उनका इंटर्विव पढ़ा, वो जब तारीफ करते हैं तो समझ लीजिए डरना चाहिए। बहुत जब गाली देते हैं तो समझना चाहिए चलो अची बात हो रही है। वो कहते हैं कि M.N.S से डरना चाहिए। यह अची बात हैrás यह कहते हैं एम इनस को लाइटली नहीं लिया जा सकता। यह भी अची बात है। राज ठाकरे की पब्लीक बिटिंग में बहुत भीड़ा रही है वो सच है तो अगर पवार साहब आपकी इतनी तारीफ कर रहे हैं तो कुछ न कुछ तो मन्चा होगी पीछे अब उनको पूछे मेरे तो कुछ है नहीं सब आके अगर में उज़े अगर आँख मारते हैं तो मैं क्या करो आप मेंसे जो लोग सवाल पूछना चाहते हैं राज ठाकरे से यहां यहां पस्टों में जैसा कि 2002 में नरेन मुदी जी पे दंगो का के से सुप्रीन कोट से तो आप यहां कहे रहें उनको सपोर्ट करें जिसने गुजरात में 11,000 करोल का करजा कर दिया वो इस देश में विकास कैसा लाएगे पहली बात तो यह है कि जो 2002 में हुआ वो किसी को पसंद है ऐसी बात नहीं है लेकिन उसके बात जिस तरह से गुजरात की जो डेवलप्मेंट हुई है मेरे पास बहुत सारे ऐसे मुसलिम भाई आते हैं जो मेरे साथ बात करते हैं और कहते हैं कि जो अभी हुआ सो उसको कुछ नहीं कोई कर सकता लेकिन अभी जिस तरह से वो development कर रहे हैं बहुत सारे मेरे industrialist दोस्त हैं जो कुछ मुस्लिम है उन्होंने मुझे कहा कि जिस तरह से वहाँ पर development हो रही है जिस तरह से industry को वहाँ पर लाने की कोशिश हो रही है वो मुंबई के है, उन्होंने मुझे कहा कि मुझे आज लग रहा है कि जाके गुजरात में बैठ जो और बहुत बार ऐसी चीजे होती है कि जो हो चुकी है जैसे इंदिराजी की उनकी हत्या के बाद सीखों की हत्या हुई थी या ऐसे बहुत सारी घटना अपनी देश में हुई है मुझे लगता है कि अगर आगे बढ़ना है तो सारी चीजों को पीछे रखना होगा लेकिन राज मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि इनके जैसे जो लोग है जिनके मन में बारा साल पहले की वो घटना आज भी ताजा याद है लोग मरे थे सड़कों पर कतल्याम हुआ था तो कैसे भूल जाए तो फिर आगे कैसे जाए कुछ तो एक बार तहे करना पड़ेगा न कि या तो वो भूल जाए या तो आगे चले जाए अगर वहीं पर रहना है तो बात कर लो वहीं पर बात करते है कैसे चलेंगे यानि अगर जिस तरह से अगर आप जर्मनी देख लेंगे जर्मनी में जिस तरह से हिटलर ने जो भी कुछ किया था अगर आज जर्मनी देखेंगे तो उन्होंने वो सब बंद कर दिये दर्वाजे वहां के जो जर्मन लोग जो है उनकी तरफ आम अदमी जब देखता है उनकी तरफ जो बाकी देशों के जो लोग देखते है वो ये नहीं देखते है कि ये हिटलर के कंट्री से है जो हुआ था वो उन्होंने बंद कर दिये दर्वाजे वो सारी चीजे भूल गए और जर्मनी डेवलप कैसे हो जाए आगे कैसे बढ़े इसके लिए वो सोच रहे हैं क्या इस बात की jak कैरेंटी दे सकते हैं कि आगे नहीं होगा तब तो शायद कई भूलने की बात सोचें मैं कैसे दूआ था महाराश्चे में नहीं होगा ये मैं देच सकता हूं आप महाराश्चे से निकल कर राश्टरी राजनीती में कब आ रहे हैं महाराष्ट्र के बाहर की राजनीती मुझे करनी नहीं है मैं यह जो सांसत भेजनी की कोशिश कर रहा हूं महाराष्ट्र के प्रॉब्लम्स दिल्ली में समझ में आए इसके लिए ही मैं इलेक्षन लड़ रहा हूं अदरवाइस मुझे कोई जरूरत नहीं है और इसका कारण ही यह है कि हर एक अगर रिजन के लोग अगर अपना अपना घर ठीक कर ले तो मुझे लगता है देश ही बड़ा हो जाओगा आप अपने उम्वीदबारों को दिल्ली भेजना चाहते हैं महाराष्ट की समस्याओं के लिए नरिन्द मोधी को प्रधानमंत्री बंदे में मदद करना चाहते हैं तो आप तुढ क्योंत नहीं चुनाव लड़े तो कैमपेड़ कों करेगा लेके कर रहे हैं ना सब राउल गांदी चुनाव लड़े हैं कैमपेड़ कररे हैं कैसे है के उनके पीछे एतने सालों की है rogeni जी दम कर रहे है उनके पीछे एतनी बड़ी इतनी सालों की party है उसके पीछे है एक RSS नाम की एक एक और party है क्यों भी थोड़े दिन पहले बनी थी वो भी चोन हब रण रहे कौन? कौन नहीं वो तो इलेक्शन के बाद खतम हो जाएंगे मेना नाम इमरान मुदी है जी क्या है इमरान मुदी इमरान मुदी जी आप सब जगा जाते हो केमपेनिंग करने के लिए तो हमारे मुंबादेवी एरिया में क्यों नहीं आते हो आपको इसा लगता है कि हम आपका वेलकम नहीं करेंगे मैं वही बोल रहा हूं बुलाईए आउंगा हम तो हमेशा हुलाते हैं चलि आप यह जिम्मेदारी आपको पर होगी आप बुलाईए और सब के सामने उन्होंने प्रॉमिस किया वज़रूर आएंगे जी सर अभी बुलाईए आपको बिलकुल आउगे और आपको आना चाहिए बिलकुल आउगे अभी अभी आपने रजट जी से कहा कि शिवशेना और बीजेपी की गडबंधन सरकार की जो डिवास पेपर है वो अदालत में है सर आपी बता जीजी ये डिवास होने कब वाल है ने ने मैं मैं उसकी प्रतिक्षा में नहीं हूं मैं और मुझे कुछ लेना देना है ने कि उनका ऐसे ही मैंने मजाक में बोल दिया था हूँ वो डिवास पेपर बने ये तो आप नहीं बताएं तो कब होगा वो भी आप ही बताएंगे जिस तरह से उनके बीच में जो लड़ाई चल रही है उसके हिसाब से मैंने कहा था और किसी राजचाकरे मुझे ब्रेक के लोखना है लेकिन इल्जामात बहुत सारे मेरे पास में हैं आपने इतने सारे कारणा में कियो हुए हैं हम एक miracle लुकेंग और ब्रेक के बाद आपके अदालत में राष्ठाकर्य पर जनता के दामा और सस्वाल आपका एक अथा उम्मई में करणाटक से लोग आते हैं, गुज्राअ से लोग आते हैं, रातिथान से आते हैं, हर जगा से आते हैं लेकिन आपके निशाने पर सिर्फ बिहारी की होते हैं महरास्त के लिए गर्व का विशय नहीं होना चाहिए कि पूरे देश से लोग आप बिल्कुल नहीं पसंद करते हैं महरास्त जरूरत नहीं आप अपने आपने जो इलाके है वो पहले सुधारो मैं नरंद्र मोधी जी को मैं वही विनंती करूंगा कि अगर वो प्रदान मंत्री बनते हैं तो पहले वो उत्तरपदेश बियार और जारकन की तरफ पहले पांच साल देख ले